तो दोस्तों, Xiaomi बहुत जल्द latest technology से lace world first flying drone camere को कम कीमत में लॉन्च करेगा। यहाँ पर आपको 200 मेगापिक्सल का Flying Drone camera मिलेगा, जिससे आप 8K recording कर सकते हैं और साथ ही में आप अल्ट्रा रेजोल्यूशन में फोटो और वीडियो भी कैप्चर कर सकते हैं। फोन में आपको 6.5 इंच का सुपर एमोलेड डिस्प्ले मिलेगा, जो कि 120 हर्ट्ज के रिफ्रेश के साथ आएगा और यहाँ पर आपको दोस्तों 6000 mAh की बिग बैटरी का सपोर्ट भी मिलेगा। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे Xiaomi के world first flying drone camere के बारे में। तो दोस्तों, ये video concept and prediction पर बेस है, तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों स्टार्ट कर लेते हैं smartphone के कैमरा से। तो यहाँ पर दोस्तों आपको 200 मेगापिक्सल का ड्रोन कैमरा मिलेगा। आप इस ड्रोन की साइज पे मत जाइए, इस ड्रोन में आपको बहुत क्षमता देखने को मिल जाती है। इस ड्रोन कैमरे से आप 8K recording कर सकते हैं, वो भी हाईली एंगल से, और साथ ही में आप अल्ट्रा रेजोल्यूशन में फोटो और वीडियो भी कैप्चर कर सकते हैं। इस ड्रोन कैमरे में आपको IR sensor देखने को मिलते हैं दोनों तरफ, जिससे आपको जो ड्रोन है वो पूरी तरह से सेफ एंड सिक्योर रहेगा। और दोस्तों ये जो smartphone है वो डस्ट एंड वाटर प्रूफ के साथ आता है। और यहाँ पर आपको फ़ोन के अंदर 6000 mAh की बिग बैटरी का यूज़ किया गया है, क्योंकि दोस्तों जो ड्रोन है वो भी इसके अंदर चार्ज होता है। बात करते हैं बैक कैमरे की, तो यहाँ पर आपको 50 मेगापिक्सल का प्राइमरी कैमरा मिलता है, 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड एंगल, 5 मेगापिक्सल का माइक्रो और 2 मेगापिक्सल का डेप्थ सेंसर मिलता है। और इस फोन से आप 4K recording कर सकते हैं बैक कैमरे से, और साथ ही में आपको HDR, AI colour portrait video, magic zoom जैसे फीचर भी दिए गए हैं। और दोस्तों अब बात कर लेते हैं smartphone के डिस्प्ले के बारे में। तो यहाँ पर आपको 6.5 इंच का सुपर एमोलेड डिस्प्ले मिलेगा। तो डिस्प्ले की कलर क्वालिटी को और इंप्रूव करने के लिए 60.7 मिलियन कलर का इस्तेमाल किया गया है। अगर आप YouTube, Netflix, Amazon Prime देखोगे तो व्यू एंगल काफ़ी अच्छे देखने को मिलेंगे। फोन में 120 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट का सपोर्ट दिया गया है और यहाँ पर दोस्तों आपको इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट का सपोर्ट भी दिया गया है। और दोस्तों आपको फ्रंट और बैक पर गोरिल्ला ग्लास 6 का प्रोटेक्शन मिल जाएगा। बात कर लेते हैं smartphone के OS and performance की। तो यहाँ पर आपको क्वालकॉम की तरफ से स्नैपड्रैगन का 870 का प्रोसेसर मिलेगा, जो कि 5G को सपोर्ट करता है, जो कि दोस्तों 3.2 गीगाहर्ट्ज़ पर क्लॉक है। तो यहाँ अगर आप PUBG, Free Fire, Call of Duty से गेम खेलोगे तो स्मूथलेस पर खेल पाओगे। और इस फोन में आपको Mi I U I 12 का सपोर्ट मिलेगा। और दोस्तों बात कर लेते हैं smartphone की बैटरी लाइफ की। तो यहाँ पर आपको 6000 mAh की बिग बैटरी का सपोर्ट दिया गया है, साथ ही में 50 वोट का फास्ट चार्जिंग मिलेगा और उसी के साथ type C port, mic 3.5 audio jack and stereo speaker and Dolby का सपोर्ट भी मिल जाएगा। और इस फोन में दोस्तों हाइब्रिड स्लॉट का सपोर्ट मिलता है, यानी एक सिम एक मेमोरी कार्ड आप लगा पाओगे। बात करते हैं डिज़ाइन की, तो दोस्तों इस फोन का जो डिज़ाइन है वो Redmi 10 Prime जैसा देखने को मिलता है, जो कि काफ़ी यूनिक टाइप का देखने को मिलता है। और बैक साइड पर ग्लास बैक का इस्तेमाल किया गया है और बैक साइड पर आपको क्वाड रियर कैमरा मिलता है, वहीं एलईडी फ्लैश का सपोर्ट है और नीचे आपको Redmi का ब्रांडिंग दिया गया है। और ये फ़ोन जो है वो डिफरेंट कलर में अवेलेबल है। और दोस्तों बात कर लेते हैं smartphone की प्राइसिंग की, तो 60 से 70 हज़ार रुपये इसका प्राइस होगा। बात करते हैं लॉन्च डेट की, तो एक्सपेक्टेड जो इसका लॉन्च डेट है वो 2022 में आपको देखने को मिलेगा, दिसंबर के एंड में। बात करते हैं दोस्तों ये जो वीडियो है वो concept and prediction पर बेस है। वीवो ने भी पेटेंट किया था इसका जो डिज़ाइन है इस फोन का और साथ में कैमरा मॉड्यूल है, और भी कंपनी इसी पैटर्न पर काम कर रही है, तो जल्दी हमें market में देखने को मिलेगा। तो दोस्तों आप कमेंट करके बताइए आप क्या राय रखते हैं इस फोन के बारे में, कमेंट बताइएगा। वीडियो अच्छे लगने पर लाइक कर दीजिएगा, ज़्यादा व्हाट्सएप फेसबुक पर शेयर कीजिएगा। ऐसी वीडियो देखने सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर क्लिक करके और सेलेक्ट कर दीजिएगा। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम दोस्तों।